इसमें क्वेश्चन फोर है, WiththereferencetofourgasesCO2 carbon dioxide, CO carbon monoxide, Cl2 chlorine and O2 oxygen, which one of the options in the table is correct. तो देखिए चार गैसों को यहाँ पे दिया हुआ है और उसके अनुसार हमको बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है। ऑप्शन ए में बोलता है Acidic oxide, carbon monoxide, CO। तो देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ना वो Acidic oxide नहीं होता। सेकंड देखिए used in treatment of water, water के ट्रीटमेंट में यूज होता है, क्लोरीन बिल्कुल यूज होता है। फिर इसका सी में देखिए कि प्रोडक्ट ऑफ respiration, तो इसमें प्रोडक्ट ऑफ respiration जो है ना वो ऑक्सीजन नहीं होता, क्योंकि जब हम सांस लेते हैं ना ये उसका रिएक्टेंट होता है, और जब हम लोग प्रोडक्ट मतलब सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ना कि हम लोग ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तो ये नहीं होगा। उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ इनकम्प्लीट combustion, तो इनकम्प्लीट combustion में कार्बन मोनोऑक्साइड पैदा होता है क्योंकि ऑक्सीजन सफिशिएंट नहीं रहता। तो इसमें देखिए फर्स्ट ऑप्शन में ना दो करेक्ट है, क्लोरीन करेक्ट है और ये कार्बन मोनोऑक्साइड करेक्ट है, तो इसीलिए ये ऑप्शन जो है ना करेक्ट नहीं है क्योंकि दो गलत है इसमें। बी में देखिए Acidic oxide CO2 बोलता है, तो CO2 जो है ना वो Acidic oxide होता है, कैसे मैं बता रहा हूँ। तो देखिए water और कार्बन डाइऑक्साइड H2 और CO2 मिलके कार्बोनिक एसिड H2CO3 बनाते हैं, तो ये एसिडिक नेचर का होता है, इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना वो एसिडिक होता है। अब इसमें देखिए Cl2 हमने समझा है कि ये water के ट्रीटमेंट में यूज होता है, used in treatment of water. फिर इसके बाद देखिए प्रोडक्ट ऑफ respiration में इसमें कार्बन डाइऑक्साइड दिया है, इसको भी अच्छे से समझे हैं कि जो प्रोडक्ट ऑफ respiration होता है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है। फिर देखिए प्रोडक्ट ऑफ इनकम्प्लीट combustion, तो जैसे मैंने बताया कि लेक ऑफ ऑक्सीजन में जब combustion होता है तो उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है कार्बन डाइऑक्साइड की जगह में। तो देखिए इसी कारण से ना इसका ऑप्शन बी जो है ना करेक्ट होगा, इसीलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी।